गुड मॉर्णी स्टुडेंट्स आज हम करेंगे क्लास के एक्सर्साइज फोर पॉइंट थरीका बी पार्ट find the SCF using the non-division method यह division with the SCF find करना है क्लास पिक एक्सर्स पोर पॉइंट थरीका फार्ट find HCF Y division method पहला है 18 और 20 आपने क्या करना है 20 को 18 से डिवाइड करना है 18 बन जा 18 तू से 18 को डिवाइड करना है इसलिए हमारा SCF कितना होगा SCF 2 आगी है एक दो समोर देखो सिंपल समय किलकुल दिए 25 36 80 इन दो समय करना होगा 36 को 25 यह 36 है चलो 36 को इसलिए बन पर जाएगा पहले 11 25 2 पर गया 22 3 11 को करेंगे अब 33 जा 9 2 बच गया 2 से 3 को करेंगे 2 बन जा 2 1 बच गया 1 से 2 को करेंगे 2 ठीक है इन दो का जो SCF आया है वो आया 1 अब आके जो नंबर दे रखी है हमें 80 उसको 1 से और डिवाइड करेंगे हम 1 8 पर जाएगा फिर 0 निचे ले गया है यह पर 0 नगे जाएगा नहीं 1 से डिवाइड है जो कम्प्लीट हो रही है इसके बाद कोई हमारे बारे बारेंटर बगेरा कुछ नहीं बच रहा है जो SCF आयेगा वो क्या होगा 1 आएगा ठीक है आगे ओर देखो इसे एगला नाहीत समय जो 30, 75, 15 30, 75, 15 तो 75 को 30 से डिवाइड हो 32, 60, 15 रिवाइड रहेंगे 30 को 15 से डिवाइड हो रहेंगे 30 को 15 से डिवाइड या कोई मेंटर नहीं बचाए यानि इन दोनों का हाज़ए C5 तो कितना आ गया 15 आ गया आप जो थर्ड़ नमर बचिया उसको आप और डिवाइड करो तो 2 का HCF आय है उससे फिप्टीन बन जा फिप्टीन पोई रिमेंटर नहीं बचा इसलिए हमारा आइस सी अपने को कित ला हुगा फिप्टीन हो हुगा ठीक है नेक्स्ट समय शिक्स्टी हंडड़ और बंटवंटिफ़ सिक्स्टी हंडड़ बंटवंटिफ़ पहले हंड़ को करेंगे 60 से गवाइड 60 बंजा 60 40 रहे लिए 60 को करेंऎ 40 से 40 बंजा 20 डिमेंटर पचिए अब 20 से करेंगे 40 को उपर गया 40 रहे पूरा है कोई डिमेंटर नहीं बचा है यानी इन दोनों का जो है गहना है 20 है है अब 20 से 125 को डिवाइड करेंगे 26 जा 120 5 रिमेंडर बच गया 5 से 20 को करेंगी 5 हो जा 20 तो 5 कर डिवाइड करनेंगे बाद कोई रिमेंडर नहीं बचा है इसलिए हमारा HCF है वो कितना है 5 है ठीक है तो इसके इस B पार्ट के अंतर टोटल 10 सम है यह 10 सम करने के बाद आपने 15 की टेपल लिख नहीं है तेपल 15 राइट एंड लाइट ठीक है तो यह आपके एकसरसाइज है जो कम्प्लीट है ए पार्ट हमने सेचर्टे को किया था और आज मंदे है 25 रेट को यह B पार्ट इसका हमने कम्प्लीट कर दिया है तक्ट्यू एफ लाइट एफ लाइट नहीं है